नमस्कार, मेरा नाम है साजिब और आप देखना शुरू कर चुके हैं Samacharaajtak. गोड्डा के मेला मैदान में इस वक्त अब मौजूद हैं। आप मेरे पीछे देख सकते हैं कि भव्य मंच बन करके जो है तैयार है। बता दें कि गोड्डा से कांग्रेस और महागठबंधन के प्रत्याशी प्रदीप यादव की जीत को सुनिश्चित करने के लिए आज तमाम दिग्गज नेता, महागठबंधन के जितने भी दिग्गज नेता हैं, चाहे हम बात कर ले पूर्व मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन की पत्नी कल्पना सोरेन, वो यहाँ पर मौजूद रहेंगी और कांग्रेस की केंद्र स्तर की नेता यहाँ पर प्रियंका गांधी वाड्रा जो है वो भी आज गोड्डा के मेला मैदान में आने वाली हैं, जिसको लेकर के आप देख सकते हैं कि सिक्योरिटी जो है वो काफ़ी ज़्यादा यहाँ पर सख्त है। और यहाँ पर सिक्योरिटी आप देख सकते हैं चारों तरफ, कैमरामैन से आग्रह करूंगा दिखाने का प्रयास करें कि हर दरवाजे पर, मेला मैदान के हर दरवाजे पर जो है पुलिस के लोग जो है मौजूद हैं, वर्दीधारी लोग मौजूद हैं और कुर्सियां यहाँ पर आप देख सकते हैं। मंच किस तरीके से यहाँ पर भव्य तरीके से बनाया गया है। यहाँ पर अनुमान लगाया जा रहा है कि भारी संख्या में जो है लोगों की भीड़ देखने को मिलेगी। हालांकि कार्यक्रम अब तक शुरू हो जाना चाहिए था, लेकिन उसके बावजूद भी रात में जो है मौसम का मिजाज जो है बदला और रात भर जो है गोड्डा जिले में बारिश हुई, जिसके बाद अब जो है कार्यक्रम को कुछ देरों तक स्थगित कर दिया गया है। बता दें कि प्रियंका गांधी वाड्रा के यहाँ आने की जो है संभावना बताई जा रही है। आप देख सकते हैं कि यहाँ पर जिला अध्यक्ष दिनेश यादव जो है वो मंच से तमाम तैयारियों का जो है वहाँ यहाँ पर मुआयना ले रहे हैं। तमाम जिस तरीके से आप देखेंगे कि इससे पहले भी जो प्रदीप यादव का नॉमिनेशन कार्यक्रम हुआ था उसमें भी भारी संख्या में भीड़ देखने को मिली थी। हालांकि उसमें कांग्रेस के सेंट्रल स्तर के कोई दिग्गज नेता नहीं आए थे, लेकिन इस बार प्रियंका गांधी वाड्रा जो है वो गोड्डा के मेला मैदान में आने वाली हैं। तो इसको लेकर के लोगों के अंदर किस तरीके से उत्साह है और किस तरीके से लोग इस वक्त मेला मैदान में पहुंचेंगे अपनी नेता प्रियंका गांधी को देखने के लिए, ये एक बेहद बड़ी बात होगी। हम आपको बता दें कि देखिए यहाँ पर गेट है, वहाँ पर आप देख सकते हैं, कैमरामैन से आग्रह करूंगा दिखाएं, वो मेला मैदान का मेन एंट्रेंस गेट है और गेट से अपोजिट साइड जो है मंच बना करके तैयार किया गया है। और यहाँ पर देख सकते हैं आप तमाम जगहों पर कुर्सियाँ जो है लगाई जा रही हैं, लोगों के बैठने का बंदोबस्त जो है किया जा रहा है। बारिश मौसम का मिजाज जो है वो बदला बदला सा है, तो मौसम के मिजाज के लिए आप देख सकते हैं बारिश से बचने के लिए टेंट को पूरी तरीके से जो है यहाँ पर ढका जा रहा है। तो ये वो तैयारियां हैं जो गोड्डा के मेला मैदान में कांग्रेस नेता प्रियंका गांधी, वहीं पूर्व मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन की पत्नी कल्पना सोरेन जो है यहाँ पर पहुंचेंगी। बता दें कि कल्पना सोरेन महागठबंधन के लिए प्रचार प्रसार पूरे देश में कर रही हैं और काफ़ी मजबूत तरीके से प्रचार प्रसार कर रही हैं, जिसका तमाम जगहों पर काफ़ी असर देखने को मिल रहा है। और एक मजबूत छवि की नेता जब से हेमंत सोरेन की गिरफ्तारी हुई है तब से उभर करके सामने आई हैं। तो अब कल्पना सोरेन आज pradeep yadav के कार्यक्रम में पहुंचेंगी, उनको उनकी जीत को सुनिश्चित कराने के लिए पहुंचेंगी। तो अब देखना दिलचस्प होगा कि किस तरह से लोग यहां पर मौजूद रहते हैं अपने नेता को देखने के लिए और किस कदर भीड़ जो है इस कार्यक्रम में देखने को मिलती है। हम तमाम अपडेट आपको यहाँ से देते रहेंगे। इसी तरह की तमाम खबरों के लिए बने रहें और देखते रहें Samacharaajtak।